हेलो इन्वेस्टर्स, आप सभी का स्वागत है आप ही के चैनल STOCK BAJAR में। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के सीधा वीडियो के टॉपिक के ऊपर आते हैं। तो आज का वीडियो एक बार फिर से होने वाला है VODAFONE IDEA के बारे में। तो अगर आपने आज मार्केट देखा होगा तो आज भी हमें VODAFONE IDEA के शेयर में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के शेयर के परफॉर्मेंस के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, आज वोडाफोन के शेयर में हमें लगातार पहले से ही तेज़ी देखने को मिली है एंड तकरीबन आज ये तीन परसेंट की तेज़ी दिखा चुका है। अगर इसके आज के प्राइस एक्शन की बात करें तो ये पिछले क्लोज 9.35 के सामने 9.35 पे ही ओपन हुआ था, यानी कि पिछले क्लोज पे ही ओपन हुआ था एंड अभी तक हाई बना चुका है 9.65 रुपीज़ का, यानी कि तीन परसेंट की तेज़ी एंड अभी रिसेंट में ट्रेड कर रहा है 9.60 रुपीज़ पे, यानी कि अपने हाई पे ही आज ट्रेड कर रहा है। तो वहीं अगर हम पिछले पाँच दिन की बात करें तो पिछले पाँच दिन में ये काफ़ी तेज़ हमें दिखाई दिया है, जो कि आठ परसेंट का रिटर्न हमें दे चुका है। तो पिछले कुछ दिनों से इसमें काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। हालांकि बता दें कि अभी VODAFONE IDEA में एक न्यूज़ आई थी कि अमेज़न इसमें बीस हज़ार करोड़ का इन्वेस्ट करने जा रही है, जो कि कंपनी ने कल ही इसके बारे में कहा है कि ऐसी कोई बात हमारी कंपनी के साथ नहीं हुई है, यानी कि कंपनी ने इस बात को नकार दिया है। लेकिन इसके अलावा भी आज एक और न्यूज़ कंपनी के बारे में आई है, जिसके कारण शेयर में हमें तेज़ी देखने को मिली है। तो आइए वो न्यूज़ के बारे में अब हम जान लेते हैं। तो न्यूज़ ये है कि तो VODAFONE IDEA ने एक नया बिजनेस स्टार्ट किया है, जो कि एडटेक का, यानी कि विज्ञापन का बिजनेस स्टार्ट किया है, जो कि जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो VODAFONE IDEA ने एडटेक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, जो कि है vi ads के नाम से। यानी कि अब वोडाफोन एंड आइडिया एडवर्टाइजमेंट में अभी अपना बिजनेस चलाएगी, जो कि यहाँ पे आपको साफ-साफ दिख रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग के ऊपर बेस्ड रहने वाला है। तो यानी कि अब VODAFONE IDEA एक और नया बिजनेस करती हुई नज़र आएगी। तो वहीं कंपनी का कहना है कि vi ads से मार्केटर्स को अपने यानी कि वोडाफोन के दो सौ तिरालीस मिलियन सब्सक्राइबर का फ़ायदा मिलने वाला है एंड वो मार्केटर्स को अपने सब्सक्राइबर्स के साथ कनेक्ट करेंगे, जिससे कि मार्केटर्स अपनी एडवर्टाइजमेंट दे सके। एंड ये advertisement Vodafone Vi app, V I movies, TV app and traditional channels like S M S, I V R calls के जरिए मार्केटर्स को एडवर्टाइजमेंट प्रोवाइड करेंगे एंड कस्टमर्स तक उनको पहुंचाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छी बात है अब VODAFONE IDEA के लिए। तो इसके अलावा भी कंपनी ने कहा कि vi ads का जो इंटरफेस है वो मार्केटर्स को यानी कि जो एडवर्टाइजमेंट देंगे उसको फुल कंट्रोल देंगे, जिसमें कि वो अपने कैंपेन चला सकेंगे, कैंपेन सेट कर सकेंगे एंड साथ ही कैंपेन की इनसाइट भी ले सकेंगे कि कैंपेन कैसे परफॉर्म कर रहा है। तो यानी कि ये एक मार्केटर्स के लिए काफ़ी अच्छी बात होने वाली है।
एंड इसके ज़रिए कंपनी का कहना है कि वो large agency and SMEs business को काफ़ी टारगेट करने की बात सोच रहे हैं। तो अवनीश खोसला जो कि चीफ मार्केटिंग ऑफिसर है, उन्होंने कहा कि हमारी जो प्लेटफॉर्म है वी आई एड्स, जो कि अभी के समय में जो दो मेन चैलेंजेस है मार्केटिंग में, एक है ऑथेंटिक इनसाइट एंड दूसरा है इनहेंस रीच, को भी कवर कर देंगी, यानी कि इससे कस्टमर को फ़ायदा मिलने वाला है। एंड इसके अलावा उन्होंने कहा कि वी आई एड्स एक simple, easy to use and highly highly efficient solution बन जाएगा, जो कि मार्केटर्स को इफेक्टिवली अपने कस्टमर तक पहुंचाएगा एंड इससे वो काफ़ी बड़े मार्केटर्स को कवर करने की सोच रहे हैं। एंड उनका मानना है कि वी आई एड्स जो है वो अपने ए आई के थ्रू मार्केटर्स को राइट टारगेट की तरफ पहुंचाएंगे एंड मोस्ट रिलेवेंट मैसेज इनको देंगे, ताकि मार्केटर्स को भी फ़ायदा हो सके एंड इसके चलते वी आई एड को भी फ़ायदा हो सके, क्योंकि जितने मार्केटिंग अच्छी होगी उससे मार्क और भी मार्केटर्स वी आई एड्स की ओर जोड़ेंगे। तो साथ ही उन्होंने कहा कि हम इसके लिए डिजिटल एसेट काफ़ी जल्दी ही बढ़ाने वाले हैं। तो यानी कि अब VODAFONE IDEA हमें कम्युनिकेशन के अलावा एक और बिजनेस भी करता हुआ दिखेगा, जो कि है एड्स का, यानी कि मार्केटिंग का। तो आपको ये बिजनेस कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब ये नए बिजनेस से क्या होगा कि कंपनी का रेवेन्यू बढ़ेगा एंड कंपनी जो डेब्ट में चल रही है, जो पैसे चुकाने हैं, उसमें कंपनी को हेल्प हो सकती है। तो ये एक काफ़ी अच्छा कदम है वी आई के लिए एंड वी आई के शेयर होल्डर्स के लिए, ताकि उनको बिजनेस में कुछ ग्रोथ दिखे तो share price में भी वो हमें दिखेगा एंड कंपनी का बिजनेस आगे चलने वाला है। तो I hope आपको वीडियो में कुछ अच्छा लगा होगा, कुछ जानकारी मिली होगी। तो अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा ले सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।